दोस्तो हम मिडल क्लास लोग जब भी किसी बड़े टौबर की ओर देखते हैं या फिर कभी सुपरस्टार के बंगलों के सामने जाकर खड़े होते हैं तो मन में बस यह इच्छा होती है कि एक दिन मैं भी एक बड़ा सा अलिशान घर खरीदूगा। अगर आप किसी भी मिडल क्लास आदमी से उनके सपने के बारे में पूछें तो आदे से जादा लोगों को सपनों की लिस्ट में खुद का घर लेना शामिल होता ही है। अपने को हकीकत में बदलते हैं। आप में से जिनों ने भी खुद का घर लिया होगा तो आपकी भी यही मनोद शारह ही होगी। लेकिन हमारे सपने तब तूटते हैं। जब हमें पता चलता है कि प्रॉपर्टी रेट्स तो इतने हाई है कि हमारे बजट के घर में लिविंग रूम शुरू होता ही खत्म हो जाता है। और डाइनिंग टेबल तो चोड़िये यहां तो चार से जाला लोगों के बैटने की जगा भी नहीं बन सकती। लेकिन अगर हम आपसे कहें कि आप एक छोटे से घर में भी आप सारी सुधाइं पा सकते हैं तो क्या आप यकीन कर पाएंगे। क्या आप जाना चाहेंगे कि आखिर कैसे हम छोटे से घर में डाइनिंग टेबल से लेकर दस मेहमानों के लिए जगए बना सकते हैं। तो हमारे साथ इस वीडियो के अंतक ज़रूर बने रहिएगा क्योंकि आज हम दमिस्टिका लाइन पर आपको ऐसे ही कुछ इनोवेटिव फॉनीचर्स डिजाइन दिखाएंगे जो आने वाले महेंगाई के समय में अतियन्स जरूरी होंगे और हमारे जीने के तरीके को हमे चुनोती भरा होता है लेकिन ये नामुम्के नहीं है प्रॉपर्टी के बदलते रेट्स छोटे घर बढ़ती फैमिली मेंबर्स की संख्या रेंटेट फ्लैट्स की डिमांड को ध्यान में रखकर मार्केट में ऐसे कई स्मार्ट अनोखे वरिशस को डिजाइन करके इंट्र ऐसे समय में ये चोटा माइक्रो ओफिस बेहदी मददकार साबित होता है इस वीडियो क्लिप में देखने वाला ये चोटा सा ड्रॉवर एक ओफिस में आसानी से कनवर्ट हो सकता है इसके एक ड्रॉवर के स्पेस में चुपी चेर और साइड में लगी टेबिल को उठा कर इसे आसानी से आप अपना वर्क स्टेशन बना सकते हो अगर आपको बैट पर लेटे लेटे टीवी देखना पसंद है लेकिन जगह की कमी की चलते आप बैडरूम में टीवी नहीं लगा पा रहे हैं या फिर आपकी क्लिटर फ्री लाइफस्टाइल आपको बैडरूम में टीवी लगाने से रोक रही है तो पेश है यह अनो का बैट जिसके फुट बोट के अंदर आप अपना टीवी चुपा सकते हो एक रिमोट के बटन से आप टीवी को बाहर की ओर या अंदर की ओर स्लाइड कर सकते हो इस बैड के फुट बोट के अंदर 14 इंचिस तक के सारे LED और LCD TV आराम से फिट हो सकते हैं, साथ ही ये काफी सुरक्षित भी है, तो आप बिना टेंशन के TV अंदर स्लाइट कर सकते हो, इसके अलावा बाकी कई बेट्स की तरह है, इस बेट में भी आपके एक्स्ट्रा सामान के लिए स्टोरेज स्पेस भी उपलब्ध है, क्या आप इस चेर बाकी किसी चेर की तरह ही आम दिखती है, लेकिन इस चेर की खुबी ये है, कि आप इसे किसी भी शेप और साइज में अड़्जस कर सकते हो, जी हां दोस्तों आपने साइज होना, आप चेर की साइज और शेप बदल सकते हो, दरसल इस अनोखी चेर को कार्ट बूट की पतली लेर्स से मिलाकर बनाया गया है और आप, आपकी जरूद के मताबिक इसे किसी भी शेप और साइज में एड़्जस्ट कर सकते हो। सच में, ऐसी अनोखी चेर का निर्मान करने के आइडिया के पीछे एक बहुत ही क्रियेटिव माइंड रहा होगा। आप जो हमाँ आपको दिखाने वाले हैं, वो आपने पहले कभी नहीं देखा होगा। इसे देखकर आप यही सोच रहे हैं कि इसमें ऐसा क्या है। यह तो एक मामूली सा छोटा सा बाथरूम है, लेकिन अगर हम आपसे कहें कि यह बाथरूम और ट्वालेट कमबाइंड है, तो क्या आप यकीन करोगे। देखिए कैसे। यह एक छोटा सा बाथरूम ट्वालेट में तबदील हो जाता है। इतना ही नहीं, साथ में दीवार खोलने पर आपको एक बेसिन भी दिखेगा। है ना, एकदमी यूनिक और शांदार कॉंसिप्ट। दोस्तों आए दिन बढ़ती चोरी की वारदातें और बैंक ढूबने के बढ़ते किस्से सुनके दो मानों हमारे कीमती पैसे और जेवर रखना एक बहुत बड़ी समस्या बन चुकी है। लेकिन अब हम आपको एक ऐसी अनोखी, सस्ती और सुरक्षित अलमारी दिखाएंगे जिससे आपका किमती समान चोरी होने का सवाली नहीं उठता। देखे इस अलमारी को जो दिखने में आम कपड़ों रखने वाली अलमारी प्रतीत होती है। मगर अब जरा अलमारी की पाई तरफ का हिस्सा ध्यान से देखना। जैसे ही अलमारी की पाई तरफ के हिस्से को बाहर की और खीचा जाता है, तो अंदर दिखाए पड़ता है एक सीगरेट अलमीरा। जिसमें कीमती सामान रखा जा सकता है। इस प्रकार की अलमीरा की मारकेट में काफी डिमान बढ़ रही है क्योंकि इसका खर्च भी कम है और इसको इंस्टॉल कर बिना किसी टेंशन के हम सब चैन की नीन सो सकते हैं। दोस्तों कि आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि आपने घर पर पार्टी रखी हो और जगए कम होने के चलते कुछ गेस को बैठने की जगए ही ना मिली हो। हम कभी घर पे पार्टी रखें और थोड़े ज़ादा लोग आ जाएं तो गेस को बिठाने में दिक्कत होना तो स्वाभाविक है। ऐसे में या तो हमें प्लास्टिक चेर्स खरीद कर जेव खाली करनी पड़ती है या फिर गेस को दूसरे रूम या तो जमीन पर बिठाना पड़ता है। दोस्तों आपने कई ऐसे सोफास देखे होंगे जो बैड में कनवर्ट हो जाते हैं लेकिन आज हम आपको ऐसा अनोखा सोफा दिखाएंगे जो बैड में कनवर्ट होता है। इसे वापस सोफा में कनवर्ट करने का स्टेप भी बिलकुल आसान है। तो अगली बार आपके घर थोड़े जादा महमान आ जाएं तो आप टेंजन प्री होकर उन्हें ये मल्टी फंक्शनल फरनीचर सोने के लिए दे सकते हैं। आईए कुछ और ऐसे मल्टी फंक्शनल बैड की अनोखी डिजाइन्स देखते हैं। लेकिन हम और डिजाइन्स देखें उससे पहले जल्दी से नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप हमारी आने वाली हर वीडियो का दोस्तों आपने स्टडी डेस्क अटैच्ट विद ड्रेसर्स का ट्रेंड फॉलो करते बहुत घरों में देखा होगा। लेकिन इस वीडियो में दिखायागा डेस्क पर आप सो भी सकते हैं। कैसे? आईए देखने। डेस्क पर आपको शेल्फ डिजाइन नजर आ रही अगर आप इस शेल्फ के नॉप को पुल करेंगे तो ड्रॉर्स नहीं बलकि बेड दिखेगा। ये इतना लाइट वेटिड है कि आप सिर्फ अपने एक हास से जब चाहो तब डेस्क को बेड में कनवर्ट कर सकते हो। इसमें सबसे खास बात ये है कि आपको ये करने के लि नहीं नहीं हम किसी magic trick की बात नहीं कर रहे हैं ये एक amazing multifunctional unit है जिसे आप showcase की तरह सजा कर रख सकते हैं और इसे turn करके एक plane दिवार में भी convert कर सकते हैं इतना ही नहीं जरूरत पढ़ने पर इसे आप बड़े आसानी से एक आराम दायक बेड में भी convert कर सकते हैं क्या आप भी अपने घर में ऐसा TV unit लेना पसंद करेंगे हमें comment में जरूर बदाईएगा नमबर 10 space saving innovative decor अब आपको हजारों decor items से आपके घर को clutter करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये एक fabulous decor piece ही आपके घर को एक जबरतस look देगा इस video clip में हम देख सकते हैं कि कैसे ये महला bubble board को दीवार पर शीशा है जिसे दीवार पर लगा कर पानी भर दिया जाता है और फिर इसमें लगे एक विशेश उपकरण की मदद से हवा के बुलबुलों को सोक कर बाहर निकाला जाता है फिर इसमें लगे LED बल्ब्स को on कर दिया जाता है ये एक single decor piece को दीवार पर लगाने से आप घर बै बैट में टेबिल को इस तरहे जोड़ा गया है कि जरूरत पढ़ने पर ये आपके लिए एक टेबिल का काम करेगा और इस टेबिल में दो ड्रॉल्स, चार USB charging points, एक speaker और light भी है और इनकी सबसे खास बात तो ये है कि इस बैट की कीमत भी जादा नहीं है, है ना कमाल की बात अमारी लिस में अगले नंबर पर है रोल आउट टेबिल, ये काफी अनुका टेबिल है, इस टेबिल को देखकर ऐसा लगता है, जैसे ये लकडी से नहीं, बल्कि किसी कपड़े के material से बना हुआ है, इस टेबिल को मन चाहे तब फोल्ड करके रख सकते हो, या फिर जब आप इसे किसी पेपर की तरह खोल कर बिछा भी सकते हो, दोस्तों बढ़ते प्रॉपर्टी रेट्स की वजह से लोग छोटे घरों में रहने के लिए मजबूर है, ऐसे में इनोवेटिव मल्टी फंक्शनल डिजाइन की मदद से हम सभी छोटे घर पर रहने के बावजूद साधनों से संपन जीवन व्यतीत करने में सक्षम हो सकते हैं, क्या आप इन में से कोई मल्टी फंक्शनल स्टोरेज अपने घर के लिए लेना पसंद करेंगे, आपका इन में से कौन सा फेपरिट है, हमें कमेंट में जरू बताइएगा, आपको अगर ये वीडियो पसंद आ